अपडेट्स, काउंसलिंग, टीचिंग यहाँ मिलेगा सब। Students, just press the bell icon and subscribe Mahamana Education Hub.
Kashi Hindu विश्वविद्यालय के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं जो साल 2019 में एडमिशन लेना चाहते हैं, जिनके रिजल्ट्स भी आ चुके हैं और अब वह काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, उनके लिए कुछ बहुत ही अपडेटेड सूचना है, खुशखबरी भी है, जिसको पाकर वो अति उत्साहित भी हो जाएंगे। आपको मैं बता दूं कि 4 जुलाई से BHU ने काउंसलिंग की डेट निर्धारित की है और अगले एक से दो दिन में आपके काउंसलिंग पोर्टल पर भी सारी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आपका कॉल लेटर भी आ जाएगा और बाकी जो भी चीज़ें हैं वो सब कुछ अपडेट कर दी जाएंगी। अब ये खबर को हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से क्या चीज़ें होंगी इसमें। इस बार से एक सीट के लिए चार अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे काउंसलिंग प्रोसेस में, प्रक्रिया में, और जहां पे Minimum Cut off जो है 35% एंड 25% निर्धारित किया गया था, विश्वविद्यालय के लिए रखा गया था, हो सकता है उसमें भी बदलाव किया जाए। तो चलिए आपको हम खबरों के सहायता से आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, ले चलते हैं वहीं पे जहां ये चीज़ें हैं। देखिए, एक सीट के लिए बुलाए जाएंगे चार अभ्यर्थियों को। ऑलराइट, अब हम आपको थोड़ा विस्तार से पढ़कर बता देते हैं कि क्या असली में ये न्यूज़ है। इनफैक्ट BHU में नए सत्र में प्रवेश की प्रक्रिया अब अंतिम दौर में है। बुधवार को विभागों की ओर से कट ऑफ सूची जारी की जा सकती है। एक सीट के लिए चार अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा और इस बार प्रवेश के नियमों में कुछ संशोधन किए गए हैं। सामान्य वर्ग के हर विषय के सर्वाधिक अंक पाने वाले छात्र के मुकाबले 35% फीसदी अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों को ही काउंसलिंग में बुलाया जाएगा और 25% रिजर्व कैटेगरी के अंदर में बुलाया जाए बुलाया जाएगा, ऐसा ये निर्धारित किया गया था। लेकिन सूत्रों के मुताबिक यह सामान्य वर्ग के अलावा जो एससी, एसटी, ओबीसी और बाकी जनरल कैंडिडेट्स, जनरल कैंडिडेट्स नहीं, रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, तो ये संभावनाएं हैं कि उनके मार्क्स कम आए हैं और हो सकता है विश्वविद्यालय की कुछ सीटें रिक्त रह जाए, खाली रह जाए, इसलिए विश्वविद्यालय इस पे संशोधन भी कर सकता है। क्लियरली लिखा हुआ है कि पूर्व के नियम में सामान्य वर्ग के लिए पैंतीस परसेंट, पैंतीस परसेंट तथा आरक्षण वर्ग में पच्चीस परसेंट अंक से कम पाने वालों को कट ऑफ से बाहर कर दिया जाता है। इसके चलते इस बार एससी, एसटी और ओबीसी वर्ग के लिए विश्वविद्यालय से संबंध विश्वविद्यालयों, महाविद्यालयों में आरक्षण वर्ग की सीटों भरने से संकट खड़ा रहेगा।
तो इसके विश्वविद्यालय प्रशासन ने कट ऑफ के नियमों में संशोधन कर इसे थोड़ा लचीला बना दिया है, इसलिए उसमें आ, संशोधन हुआ है। हालांकि ये क्लियरली डिक्लेयर नहीं हुआ है कि कितना होगा कट ऑफ उनका, या हो सकता है उनका एडमिशन वैसे ही हो जाए मत, बस सीटों के आधार पर। ऑलराइट, लेकिन जनरल कैटेगरी, जनरल कैंडिडेट्स के लिए वो कट ऑफ शायद कम नहीं की गई है और ऐसा कुछ सुनने में भी नहीं आया है। पीआरओ ने कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन भी नहीं दी है। ऑलराइट, कट ऑफ सूची आज आ सकती है और सामान्य वर्ग और आरक्षित वर्ग के लिए कट ऑफ की नई पद्धति में यही है कि 25% से नीचे किया जा सकता है। तो अपने पोर्टल चेक करते रहें, जो काउंसलिंग पोर्टल है उसे लॉगिन करके देखते रहें बार बार, कभी भी आ सकती है, हो सकता है, बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं कि आज ही यानी कि 27 जून को आपकी कट ऑफ लिस्ट या काउंसलिंग की नई सूची जारी की जाए। यंग लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कृपया इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर कीजिए। अगर पसंद किया आपने तो लाइक भी कर लीजिए और अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया करके सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि आपके करियर संबंधित हर एक जोड़ी खबर, इंफॉर्मेशन, अपडेट्स, काउंसलिंग, सारी चीज़ें वीडियो के माध्यम से महामना एजुकेशन हब आपकी सेवा के लिए हमेशा तत्पर रहता है। So all the best.